हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। इस वीडियो में हम इंडियन Polity का वीकली current affair डिस्कस करेंगे। आइए देख लेते हैं कि हमारा आज का Agenda क्या है। इसमें हम पांच टॉपिक डिस्कस करेंगे। पहला है महाराष्ट्र में एक राजनीतिक संकट चल रहा था, उससे रिलेटेड एक है दल बदल कानून। एक गवर्नमेंट ने एक सरोगेट महिला बीमा योजना लाई है। सहकारी समिति सम्मेलन 2022 हुआ था, इससे सहकारी समिति के बारे में देखेंगे। एक NLSA judgement अभी चर्चा में है और Inter state council 2022 गठित की गई है। ये टॉपिक हम डिस्कस करेंगे। पहला टॉपिक है महाराष्ट्र राजनीतिक संकट से रिलेटेड। इसमें एक दल दल बदल रोधी कानून चर्चा में था। ये कानून है क्या? यह कानून इसलिए बनाया गया था ताकि देश में राजनैतिक स्थिरता बनी रहे, किसी एक दल के कुछ नेता दूसरे दल में बार-बार ना जाएं, इससे राजनीतिक संकट उत्पन्न होता है। इस स्थिति से बचने के लिए एक दल बदल रोधी कानून लाया गया था। यहाँ पे आपको याद रखना, दल रोधी कानून मूल संविधान में नहीं है, यह मूल संविधान में नहीं है। यह बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम 1985 के द्वारा दसवीं अनुसूची में जोड़ा गया दल रोधी दल बदल विरोधी कानून। और इस बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम 1985 के द्वारा एक राजनैतिक दलों को मान्यता प्रदान की गई, कानूनी रूप से मान्यता प्रदान की गई। ये भी मूल संविधान में राजनीतिक दलों दलों की मान्यता के बारे में कोई प्रावधान नहीं है। आपको दो बातें याद रखनी है कि दल बदल रोधी कानून का मूल संविधान में उल्लेख नहीं है और राजनैतिक दलों का मूल संविधान में कोई ऐसा नहीं है कि इनको कानूनी मान्यता प्रदान की जाए। यह दोनों राजनीतिक दलों को और दल बदल रोधी कानून को बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम 1985 द्वारा मान्यता प्रदान की गई थी। अब देखते हैं दल बदल रोधी कानून में जो सदस्य हैं उनकी अयोग्यता के आधार क्या हैं, किस बेसिस पे उनको अयोग्य ठहराया जाएगा। पहला है, अगर निर्दलीय सदस्य किसी राजनीतिक दल में शामिल हो जाए, इसमें कोई टाइम बाउंड लिमिट नहीं है कि छः महीने बाद या छः महीने पहले, ऐसा कुछ नहीं है।
निर्दलीय सदस्य कभी भी अपने चुने जाने के बाद या कि सदन में अपनी सीट प्राप्त करने के बाद कभी भी अगर किसी दूसरे राजनीतिक दल में शामिल हो रहा है तो वह अयोग्य वो अयोग्य करार कर दिया जाएगा। कौन? निर्दलीय सदस्य। दूसरा है मनोनीत सदस्य। अगर वह छः महीने के बाद किसी दूसरे दल में किसी भी राजनीतिक दल की सदस्यता ग्रहण करता है तो उसकी सदस्यता निरस्त कर दी जाएगी। कितना इसमें याद रखना, कितना? छः महीने बाद। अगर वह छः महीने पहले किसी की सदस्यता ग्रहण कर लेता है, छः महीने पहले, तो वह उसको अयोग्य नहीं ठहराया जाएगा। इसको मनोनीत सदस्य को, यहाँ पे ये याद रखना मनोनीत सदस्य की बात हो रही है, ना कि निर्दलीय सदस्य की। तीसरा टॉपिक है अपने दल द्वारा जारी व्हिप के विपरीत मतदान कर दे। यदि कोई सदस्य है, जैसे मान लीजिए कांग्रेस ने एक व्हिप जारी किया था कि सीएए के विरोध में हमको मत जारी मत मतदान करना है लोकसभा में, लेकिन उसके किसी एक सदस्य ने, कांग्रेस के किसी एक सदस्य ने सीएए के समर्थन में अपना मत दे दिया, तो उसको अगर पंद्रह दिन के भीतर उस संबंधित पार्टी या कि यानी कि कांग्रेस पार्टी उसको अगर माफ़ नहीं करती है तो उसकी सदस्यता रद्द कर दी जाएगी। अब इसके अपवाद क्या-क्या हैं, मतलब किन परिस्थितियों में किसी भी सदस्य की सदस्यता रद्द नहीं की जाएगी। पहला है, अगर किसी भी पार्टी के दो तिहाई सदस्य किसी अन्य दल के साथ अपनी पार्टी का विलय करने के पक्ष में हों। जैसे अभी महाराष्ट्र में क्या चल रहा है कि उसके दो तिहाई सदस्य शिवसेना से शिवसेना से अलग होना चाहते हैं, अलग होकर ये दूसरी पार्टी बनाएंगे या कि फिर शिवसेना पार्टी पे ही दावा करेंगे, तो ये इन पे दल बदल कानून लागू नहीं होगा। दूसरा है, दूसरा कौन सा अपवाद है, लोकसभा और राज्यसभा के सभापति चुने जाने के बाद कोई भी सदस्य अगर लोकसभा या राज्यसभा का सभापति चुना जाता है तो वह अपने दल से इस्तीफा देगा, और जब वह सभापति नहीं रहता तो उसके बाद वह अपने मूल दल में शामिल हो सकता है। इस प्रक्रिया में उसकी सदस्यता रद्द नहीं की जाएगी। दूसरा टॉपिक है सरोगेट माताओं के लिए एक तीन वर्षीय स्वास्थ्य बीमा योजना की योजना बीमा योजना की बात की जा रही है। इसके द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा। आइए सबसे पहले देखते हैं कि ये सरोगेट माता है क्या। इसमें से सरोगेसी के बारे में देखते हैं कि सरोगेसी क्या होती है।
सरोगेसी जनरली उन महिलाओं पे इसका उपयोग, इस टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जाता है जो लेह सिंड्रोम से पीड़ित होती हैं। लेह सिंड्रोम क्या है? उनकी, जिन महिलाओं की माइटोकॉन्ड्रिया के जीनों में गड़बड़ी होती है। माइटोकॉन्ड्रिया क्या, इसको energy energy house, power house कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया को। इसमें क्या होता है कि अगर जब जीनों में गड़बड़ी हो जाती है तो पर्याप्त ऊर्जा नहीं बना पाता, जिससे कि सेल्स डेवलप नहीं हो पाते हैं। तो ये लेह सिंड्रोम, इसको भी याद रखना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। लेह सिंड्रोम में माइटोकॉन्ड्रिया के जीन में गड़बड़ी हो जाती है, तो उन पे वो क्या है कि वो फिर गर्भधारण करने में असमर्थ हो जाती हैं वो महिलाएं, उन पे फिर सरोगेसी की प्रक्रिया अपनाई जाती है। सरोगेसी की प्रक्रिया है क्या? इसमें क्या करते हैं, मेल का स्पर्म सेल लेते हैं और फीमेल का एग सेल लेते हैं। एग सेल और स्पर्म सेल को फर्टिलाइज करके उससे जाइगोट बनता है। उससे क्या बनता है? जाइगोट। और ये जो जाइगोट प्राप्त हुआ इसे किसी भी थर्ड महिला के अंदर उसके गर्भाशय में प्रवेश कराया जाता है और यहीं पे उस शिशु का विकास व वृद्धि होती है। ये जो थर्ड महिला है ये होगी सरोगेट मदर, सरोगेट मदर होगी ये। कौन? ये थर्ड महिला, ना कि फर्स्ट महिला। ये इसकी बायोलॉजिकल माँ हो सकती है, लेकिन ये सरोगेट मदर है, थर्ड थर्ड महिला जिसके अंदर ये जाइगोट प्रवेश कराया जा रहा है, यही सरोगेसी है। अब इससे रिलेटेड कानून लाया गया है। इसमें क्या है कानून? गवर्नमेंट के अनुसार महिला सरोगेसी तभी चुन सकती है जब उसका गर्भाशय असामान्य हो या कि फिर गर्भाशय ही ना हो। और दूसरा पॉइंट क्या है, गर्भाशय कैंसर के कारण गर्भाशय को ही पूरा रिमूव कर दिया गया हो। ये ये दो परिस्थितियां हुई। और एक कोई बीमारी के कारण अगर वो अपना गर्भ धारण नहीं कर पा रही है। सिर्फ तीन कंडीशन ही है जब कोई महिला सरोगेसी का विकल्प चुन सकती है। अब ये योजना क्या है? स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने सरोगेसी विनियमन नियम 2022 के तहत नई अधिसूचना जारी की है। इसमें क्या है कि इच्छुक दंपतियों को किसी मान्यता प्राप्त बीमा कंपनी से सरोगेट माता के लिए एक स्वास्थ्य बीमा खरीदना अनिवार्य होगा। इच्छुक दंपति यानी कि जिस दंपति को बच्चे नहीं हो रहे हैं।
तो उन्हें सरोगेट, अगर किसी सरोगेट माता को चुनना है तो उसके लिए सरोगेट माता के लिए एक बीमा कराना होगा। वो बीमा तीन वर्ष के लिए मिनिमम होना चाहिए। अब इस बीमा के में क्या क्या होना चाहिए, क्या क्या इंक्लूड होना चाहिए? इसमें गर्भावस्था के दौरान तथा उसके पश्चात, प्रसव के पश्चात संबंधित जटिलताओं का खर्चा इंक्लूड होगा। और कोई एक दूसरा और सेकंड नियम क्या है, सरोगेट माता ज़्यादा से ज़्यादा तीन बार ही कोई भी महिला सरोगेट माता बन सकती है। सिर्फ तीन अटेम्प्ट होते हैं किसी भी कंडीशन में। अगर मान लेते हैं कि किसी पे, किसी थर्ड महिला पे सरोगेसी की प्रक्रिया अपनाई जा रही है, लेकिन वो तीनों बार उसमें सरोगेसी फेल हो जा रही है, तो उसके बाद उस महिला पे सरोगेसी की प्रक्रिया अपनाई नहीं जाएगी। सिर्फ और सिर्फ और मैक्सिमम तीन बार ही वो सरोगेट मदर कोई महिला बन सकती है। और नेक्स्ट अगला पॉइंट है, सरोगेसी माता को किसी विपरीत परिस्थिति के कारण गर्भपात कराने की अनुमति दी जा सकती है। ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखना पड़ेगा। किसी भी विपरीत, किसी विपरीत परिस्थिति में उसे गर्भपात कराने की अनुमति दी जा सकती है। इसे वो दंपति अस्वीकार नहीं कर सकता है कि उसको गर्भ, उसका खर्चा लगा है, वो बोले कि नहीं इसमें गर्भपात नहीं कराएंगे, हमको तो बच्चा चाहिए ही नहीं, ऐसा नहीं। अगर कोई विपरीत परिस्थिति है तो उसे गर्भपात की अनुमति सरकार देती है। अगला टॉपिक है अनुसूचित और बहुराज्यीय शहरी सहकारी बैंकों तथा ऋण समितियों का वार्षिक सम्मेलन आयोजित किया गया था। किसके द्वारा? सहकारिता मंत्रालय द्वारा आयोजित किया गया था। ये कुल मिला के सहकारी समितियों से रिलेटेड ही टॉपिक है। इसमें सहकारी समितियों का अस्तित्व कहाँ से आया? यह उन्नीस एक सी में है इसका प्रावधान, और फोर्टी थ्री बी में भी इसका प्रावधान है। उन्नीस एक सी क्या कहता है? संघ बनाने की शक्ति या कि सहकारिता, सहकारी संघ बनाने की शक्ति देता है उन्नीस एक सी। ये मूल अधिकार में भी आएगा और सहकारी समिति मूल अधिकार में भी आएगा। और फोर्टी थ्री बी क्या कहता है? राज्य सहकारी समितियों के पेशेवर प्रबंधन को बढ़ावा देगा, तो ये डीपीएसपी में भी आएगा। सहकारी समिति का प्रावधान मूल अधिकार में भी है और डीपीएसपी में भी है। और ये किस अनुसूची में है? ये सेवन्थ अनुसूची में है, सातवीं अनुसूची में, और यह राज्य सूची का विषय है। क्या सहकारी समिति राज्य सूची का विषय है? इसका महत्व क्या है? सहकारी समितियां क्यों गठित की जाती हैं? इससे गरीबों का सशक्तिकरण होता है।
और इसमें करते क्या है सहकारी समिति में कि कुछ लोग, जैसे दस लोग मिलके एक बुक स्टोर बुक स्टोर खोलने का सोच रहे हैं। अब ये बुक में क्या करेंगे, ये थोड़े थोड़े पैसे लेंगे लोगों से, ले और किसी भी पब्लिशर से जाके बुक खरीदेंगे तो इनको सस्ती पड़ेगी। ये जो सहकारी समिति जो बनाई है बुक खरीदने के लिए, तो ये इनको सस्ती पड़ेगी और ये उन लोगों को जो असक्षम हैं उनको ये, या कि जो इनके सदस्य हैं उनको ये सस्ते दाम में बुक प्रोवाइड करवाएंगे। यही एक सहकारी समिति का बेस है। अभी इसमें क्या होगा कि जो लोग असक्षम हैं वो काम कर पाने में उनका सशक्तिकरण होगा, नेतृत्व विकास होगा। लोग फिर इसमें कई लोग आपस में नेतृत्व का प्रबंधन कर लेंगे कि एक साल इसको नेतृत्व, एक साल में नेतृत्व चेंज किया जाएगा तो इसी के सदस्य ही इसके हेड बनते चले जाएंगे और इसमें वित्तीय समावेशन भी बढ़ावा मिलेगा। अगला टॉपिक है NLSA judgement. NLSA judgement क्या है? यह है National Legal Service Authority versus Union of India के बीच में एक जजमेंट दिया गया था। National legal National Legal Service Authority of India और यूनियन ऑफ इंडिया के बीच में ये केस हुआ था। इस केस में क्या हुआ था, इसमें थर्ड जेंडर के मूल अधिकारों को मान्यता प्रदान की गई थी और थर्ड जेंडर को डिफाइंड भी किया गया था। थर्ड जेंडर क्या सुप्रीम कोर्ट ने क्या डिफाइन किया है? Person whose gender identity, gender expression and gender behaviour did not conform to their biological sex. यानी कि जो उसको जन्म से, जैसे मान लीजिए कि कोई भी इंसान है, ये कोई इंसान है, इस, इसको जन्म से male organ, male sex organ मिला है, लेकिन यह किसी भी एज, अपने जीवन के किसी भी समय पर, मान लेते हैं कि ये 25 साल बाद इसको ऐसा महसूस होता है कि नहीं ये फीमेल जैसा महसूस कर रहा है, तो यह क्या होगा, यह ट्रांसजेंडर होगा। And more importantly those who did not identify with the sex assigned to them birth should be treated as transgender. यही बात हुई कि अगर जन्म से जो उसके उसको पहचान मिली है यह उससे एसोसिएट नहीं कर रहा है, ये इसकी कुछ भी, इसका रीजन कुछ भी हो, हो सकता है, हार्मोन चेंज हो या कि कोई और रीजन भी हो सकता है। जो जन्म से किसी दूसरे लिंग में जन्मा हो लेकिन अब ये खुद को किसी दूसरे लिंग में एसोसिएट कर रहा है, उसे हम क्या कह सकते हैं, थर्ड जेंडर के रूप में मान्यता दे सकते हैं। और इसी निर्णय में सुप्रीम कोर्ट ने इसलिए इसको मूल अधिकारों पर किया है क्योंकि इनके अधिकार बाधित हो रहे थे। ये ना तो कहीं फॉर्म भर पा रहे थे, इन कॉलम ही नहीं दिया जाता था, कॉलम सिर्फ पहले देता था मेल या फीमेल। अब इस निर्णय के बाद से अनिवार्य कर दिया गया है, एक कॉलम देता है थर्ड जेंडर का।
इनको जॉब करने में जब जब भी कहीं फॉर्म भरते थे इनको कॉलम ही नहीं मिलता था, तो इनको ज़बरदस्ती किसी न किसी कॉलम में अपने को सेट करना होता था। तो सुप्रीम कोर्ट ने यही निर्णय दिया है कि किसी को मजबूर नहीं कर सकते कि आप अपनी इसी आइडेंटिटी के साथ अपने को एसोसिएट रख रखिए, वो स्वतंत्र है अपनी आइडेंटिटी बनाने के लिए। अगला टॉपिक है अंतर्राज्यीय परिषद का पुनर्गठन किया गया है, इंटर स्टेट काउंसिल का पुनर्गठन किया गया है। इसमें इसका गठन, इसमें कौन-कौन होंगे? इसका एक अध्यक्ष होगा और इसमें कुछ सदस्य होंगे। सदस्य कौन-कौन होंगे? सभी राज्यों के व केंद्र शासित प्रदेशों के सीएम होंगे, वहाँ के मुख्यमंत्री अंतर्राज्यीय परिषद के सदस्य होंगे। और जहाँ विधायिका नहीं है वहाँ के प्रशासक, जिनको गवर्नर या लेफ्टिनेंट गवर्नर नियुक्त करता है, वो इनके सदस्य होंगे और अध्यक्ष होंगे प्रधानमंत्री। ये याद रखिएगा कि अंतर्राज्यीय परिषद के अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं और सदस्य सभी राज्यों के सीएम, और जहाँ सीएम नहीं है वहाँ वहाँ पे प्रशासक। इसका उल्लेख कहाँ है? अनुच्छेद दो में। राष्ट्र क्या कहता है अनुच्छेद दो राष्ट्रपति इस परिषद के कर्तव्यों की प्रकृति को परिभाषित करने के लिए अधिकृत है। ये जो अंतर्राज्यीय परिषद है इसके कर्तव्यों की प्रकृति को, यानी कि इसके कार्य क्या होंगे, इसको परिभाषित करने के लिए कौन अधिकृत है? राष्ट्रपति। इसके कार्य क्या हैं? यह अंतर्राज्यीय, केंद्र राज्य संबंध व केंद्र सरकार व केंद्र सरकार और केंद्र शासित प्रदेशों के संबंधों से जुड़े मुद्दे को मुद्दों पर सिफारिश करने वाला एक निकाय है। इनके संबंधों को कैसे इम्प्रूव किया जाए या कोई भी विवाद है, विवाद की स्थिति को सुलझाने के लिए क्या-क्या सिफारिश कर सकता है, ये कौन करता है? Inter state council. इसका गठन कब किया गया था? 1990 में सरकारिया आयोग की सिफारिश पे इसका गठन किया गया था। इसको याद रखना इम्पोर्टेंट है। ये किस आयोग के द्वारा गठन किया गया था? सरकारिया सरकारिया आयोग के द्वारा इसका गठन किया गया था 1990 में। अनुच्छेद दो में इसका उल्लेख है। इसके नियम बनाने के लिए राष्ट्रपति अधिकृत है। ये अपना कंप्लीट हुआ अंतर्राज्यीय परिषद। आज का टॉपिक कंप्लीट हुए। Thank you, keep learning.